सभी को प्रणाम। बड़े ही सोचने और समझने का विषय है कि आखिर ये जीवन है क्या, और जीवन इतना बढ़िया, इतना सुंदर मिला है तो इसको यूँ ही गंवा देना, बर्बाद कर देना क्या अक्ल की बात है? क्या बुद्धि विवेक वाली बात है? तो ऐसा प्रतीत होता है कि नहीं, ये जीवन वास्तव में मिला है आ, स्वस्थ जीवन जीने के लिए, न कि बीमार होकर के जीवन यापन करने के लिए। जीवन बड़ा ही सुंदर, बड़ा ही अवसर का नाम है, लेकिन हमने इस जीवन को तो बस समझ लिया कि खाने पीने का एक मशीन है। खाने पीने का मशीन तो है ही, लेकिन इस मशीन को अगर अच्छे से आप अगर नहीं चलाएंगे, इसका ध्यान नहीं रखेंगे, तो ये मशीन कब ख़राब हो जाएगा आपको भी मालूम नहीं चलेगा। इसलिए इस मशीन का ख्याल रखना पड़ता है। कहते हैं कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधनम, यानी इसी शरीर के वजह से हम कुछ भी कर पाते हैं। अगर शरीर ही हमारा ठीक ठाक नहीं रहेगा तो हम कोई काम कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे ना। तो इसलिए हम आज हेल्थ के ऊपर बातें करने वाले हैं। आप मेरे बातों से समझ गए होंगे। तो कहने का मतलब ये है कि शरीर माध्यम खलु धर्म साधना, यानी शरीर के माध्यम से जीवन के हर कार्य होने हैं, तो शरीर को क्यों ना अच्छा रखा जाए, क्यों ना संयमित रखा जाए, क्यों ना हमें हर एक चीज़ खाने से पहले सोच विचार कर लेना चाहिए कि इसको खाने से हमारे शरीर के लिए कितना फ़ायदेमंद है और कितना हानिकारक। हमारा जो प्रकृति है, हमारे प्रकृति के हिसाब से ये खाना हमारे लिए ठीक है भी या नहीं, इसका विचार किए बिना अगर हमने कुछ भी खा लिया तो कुछ भी खा लेना एक तो आहार होता नहीं, और कुछ भी खा लिए तो बीमार पड़ने से कोई नहीं रोक सकता। इसलिए भैया ज़रा ध्यान देना पड़ेगा। अगर आप स्वास्थ्य की परिभाषा थोड़ा सा देख लें तो आधुनिक परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो डब्ल्यू एच ओ का परिभाषा है, यानी विश्व स्वास्थ्य संगठन जिसे हम नाम से जानते हैं, वो कहता है कि व्यक्ति का जो है शरीर के रूप से और मानसिक रूप से और सामाजिक रूप से अच्छा होना चाहिए।
स्वस्थ होना चाहिए, वो व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ है। लेकिन ये स्वास्थ्य का पूर्ण रूप से परिभाषा नहीं है। पूर्ण रूप से परिभाषा कब बनती है? जब हम आयुर्वेद को देखते हैं। तो आयुर्वेद क्या कहता है? तो महर्षि सुश्रुत कहते हैं कि शम दोष समाग्निश शम धातु मलक्रिया प्रसन्नात्मेंद्रिय मना स्वस्थ इत्यभिधीयते। अर्थात यानी व्यक्ति का जो धातु, यानी सात प्रकार की धातुएँ होती हैं, आपने सुना होगा, रस, रक्त, मांस, मेद, मज्जा, अस्थि, वीर्य, ऐसे सात प्रकार के धातु होते हैं। उसी प्रकार के वात, पित्त, कफ, ये तीन प्रकार के दोष होती हैं। तेरह प्रकार की अग्नियाँ होती हैं हमारे शरीर में। पांच ये आपके पंचतत्व वाली अग्नि हो जाती है और सात जो सप्त धातु होती हैं और एक जठराग्नि, सबको मिला करके ये तेरह अग्नियाँ होती हैं। तो ये आपके शरीर में बैलेंस में होना चाहिए, शम शम में होना चाहिए। और फिर इसके साथ आपका मलमूत्र भी काफ़ी अच्छे से आ, होना चाहिए, समय पर होना चाहिए। और साथ में ही आपका मन और आपकी आत्मा, इसमें भी प्रसन्नता होनी चाहिए, ये भी स्वस्थ होने चाहिए, तब जा कर के एक स्वास्थ्य का पूर्ण रूप से परिभाषा बनता है। तो यानी कहने का मतलब है कि आप शारीरिक रूप से भी ठीक रहें, मानसिक रूप से भी ठीक रहें, सामाजिक रूप से भी ठीक रहें और आध्यात्मिक रूप से भी ठीक रहें, ये आयुर्वेद की परिभाषा है। इस परिभाषा को आप अगर ध्यान में रखते हैं और आप आहार को ग्रहण करते हैं तो आप काफ़ी हेल्दी रहते हैं। भगवान कृष्ण भगवत गीता में कहते हैं कि युक्ताहार विहारस्य युक्त चेष्टस्य कर्मसु, यानी इंसान का जो है आहार विहार चिंतन चरित्र रहन सहन खान पान सब सम मात्रा में होना चाहिए। यानी मनुष्य का जो जीवन है अपने कार्य के प्रति, अपने खान पान के प्रति, अपने रहन के प्रति, अपने संगत के प्रति हमें सतर्क रहना चाहिए। कहते हैं कि जैसा संगत वैसी रंगत। इंसान का जैसा संगत होता है ना वैसा ही रंगत बनती हुई चली जाती है। इसलिए हमें ध्यान में रखना चाहिए कि हमारे दोस्त कैसे हैं, हमारे सहपाठी कैसे हैं, हमारे आस पड़ोस के लोग कैसे हैं, ये भी हमें ध्यान में रखना चाहिए और ध्यान में रख कर के हमें चलना चाहिए। तो आपका जो जीवन है काफ़ी शानदार तरीके से चलेगा।
आप अगर चाहते हैं कि अपने जीवन में खुश रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें, हमारा परिवार ठीक ठाक रहे, हम ठीक ठाक रहे, हमारा जो समाज है वो ठीक ठाक रहे, हमारा राष्ट्र भी सशक्त बने, तो सबसे पहला ज़रूरी है आत्मशोधन, आत्मविकास, यानी अपने आप से शुरू होता है। कहते हैं कि हम बदलेंगे तो युग बदलेगा, हम सुधरेंगे तो युग सुधरेगा, यानी चालू होती है अपने आप से। हम अपने आप को संवारें, हमने आ, हमने अपने आप को बनाए, यानी कहते हैं कि आत्म सुधार ये संसार की सबसे बड़ी सेवा है। अगर हम अपने आप को स्वस्थ कर लिए, हम अपने आप को ठीक कर लिए, तो ये संसार की सबसे बड़ी उपलब्धि है। अगर हर व्यक्ति ये सोचने लग जाए और अपने आप को संवारने लग जाए और अपने खान पान, अपने रहन सहन, अपने व्यवहार, अपने जीवन के हर एक कर्म पर ध्यान दे, तो दुनिया बदल जाएगी कब ये हमें भी पता नहीं चलेगा। तो हमें ध्यान में रखना चाहिए और इन सब बातों को अगर हम ध्यान में रख करके चलते हैं तो इसी को कहते हैं जीवन जीने की कला। जीवन जीने की कला आ जाए तो कमाल हो जाए ना। जीवन जीने की कला, जीवन जीने की कला क्या है? जीवन जीने की कला जो है, अपनी दिनचर्या को हम सुधारें, अपने जीवन में हमें योग का स्थान देना चाहिए। अपने जीवन में, अपने दिनचर्या में योग का स्थान अगर हम देते हैं तो जीवन हमारा धन्य बन जाता है। महर्षि पतंजलि कहते हैं कि अथ योगा अनुशासनम, यानी जीवन का जो कर्म है वो योग का जब प्रारंभ करते हैं तो अनुशासन से। आप किसी भी क्षेत्र में देख ले, बिना अनुशासन का अनुशासन का काम चलने वाला नहीं है। या खेल का फील्ड हो, या शिक्षा का फील्ड हो, या आपकी नौकरी चाकरी का फील्ड हो, अगर आपकी अनुशासनहीनता रहेगी तो आप कब निकाल दिए जाएंगे ये आप नहीं कह सकते हैं। तो समय का ध्यान, अनुशासन की बहुत ज़रूरत होती है। तो आप अपने जीवन में अनुशासित रहिए ना। फिर महर्षि पतंजलि कहते हैं कि चित्तवृत्ति निरोधा, यानी योगा चित्तवृत्ति निरोधा, यानी अपने अंदर की चित्तवृत्तियों का निरोध कर देना ही योग है। यानी कहीं भी हाथ पांव हिलाने की बात महर्षि पतंजलि नहीं कहते हैं। वो कहते हैं कि आप चित्त वृत्तियों का निरोध करें, यानी आपके अंदर जो गलत आदतें आ गई हैं, यानी वृत्तियां आ गई हैं। कहते हैं कि वृत्तियां पांच प्रकार की होती हैं: प्रमाण, विपर्य, विकल्प, निद्रा और स्मृति। ये वृत्तियाँ हैं, इनको दूर करना। वृत्तियाँ अच्छी भी होती हैं, बुरी भी होती हैं, तो जो अच्छी हैं उसको अपनाना, जो बुरी है उसको त्यागना ना। भगवान श्री कृष्ण यही कहते हैं गीता में, तीन प्रकार के आहार बताते हैं, सात्विक, राजसिक और तामसिक। सात्विक आहार हमें स्वास्थ्य देता है, जो फल फ्रूट्स और जितने भी ताज़ा भोजन है, फल फ्रूट्स, चावल आदि, ये सब आपके सात्विक हैं। राजसिक आहार में तले भुने चीज़, जितने पुआ पकवान हो गया, कचौड़ी पकौड़ी, बाहर का चीज़ें, ये सब आपके राजसिक हो गए, जो दुख और रोगों का कारण है। तामसिक आहार भी ऐसे ही हैं, वो भी दुख और रोगों का कारण है। बासी भोजन, सड़ा हुआ भोजन, मांस, मीट, मछली, लहसुन, प्याज, अंडा, ये सब तामसिक आहार है, इससे हमें बचना चाहिए। तो आप अगर स्वस्थ रहना चाहते हैं तो आप भगवान श्री कृष्ण के जो सात्विक, राजसिक और तामसिक आहार के जो गुण उन्होंने बताए हैं, आप इसको अगर ध्यान में रख करके आहार को ग्रहण करें और हर एक आहार ग्रहण करने से पहले आप भगवान का सुमिरन करें, ध्यान करें, हे प्रभु ये भोजन आपको समर्पित है, आप इसे शुद्ध और पवित्र बनाएं और इस भाव से अगर आप भोजन ग्रहण करेंगे तो वो भोजन आपके शरीर को लगेगा और आप निरंतर स्वस्थ रहेंगे। आज के लिए इतना ही। सभी को प्रणाम, सभी को धन्यवाद।